और भाखड़ा ब्यास प्रबंधन बोर्ड में हिस्सेदारी और Himachal के हक के मामले पर Himachal प्रदेश सरकार में मुख्य संसदीय सचिव सुंदर सिंह ठाकुर से Zee Punjab Haryana Himachal ने Exclusive बातचीत की है। आइए आपको सुनाते हैं कि इस पूरे मामले पर क्या विस्तृत और मौजूदा जानकारी दे रहे हैं सुंदर सिंह ठाकुर।
ठाकुर साहब, ये बहुत बड़ा मसला है। सरकार जो है वो कर्जे के बोझ के साथ आगे बढ़ रही है। ऐसे में रिसोर्स को मोबिलाइज करना और एग्जिस्टिंग रिसोर्स पर काम करने पर जो है वो ज़ाहिर तौर पर BBMB मामला जो है काफ़ी अहम रोल अदा रखता है। साफ भाषा में समझें तो पूरी स्थिति है क्या?
भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड जिनके पास की BBMB का प्रोजेक्ट है और दूसरा हमारा जो ये सलापड़ में प्रोजेक्ट है, ये लगभग तेरह सौ पच्चीस मेगावाट एक है, नौ सौ नब्बे मेगावाट एक है। बात ये नहीं है, ये जब Himachal का गठन हुआ तो पहले हमारा ये क्षेत्र जो जहाँ पे ये प्रोजेक्ट्स हैं ये Punjab में हुआ करता था। फिर ये बात आई कि ये प्रोजेक्ट्स Punjab ने पर्वतीय क्षेत्र तो हमें दे दिए, लेकिन प्रोजेक्ट्स अपने पास रखे। मामला हमारे Himachal प्रदेश में, में पूर्व सरकारें जब जो उच्चतम न्यायालय में गए तो उसमें BBMB और Punjab सरकार को जो है उसमें पार्टी बनाया गया। और जब बहुत सारे पत्राचार से बात ना बनी तो न्यायालय में जाना पड़ा पूर्व सरकार में। और जब कोर्ट का वर्डिक्ट आया तो उसमें साफ तौर पे ये है कि Himachal का जितना Punjab में शेयर था 7.19% उतना ही जो BBMB में जो शेयर Himachal को दिया जाए। तो तब जब ये कैलकुलेट हुआ था, जब इसका इस पे डिसीजन आया था, तो ये कोई बत्तीस सौ करोड़ के लगभग पैसा था। आज ये पैसा कोई साढ़े चार हज़ार करोड़ है। तो साढ़े चार हज़ार करोड़ देनदारी Punjab की Himachal के लिए है। और मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा ये धनराशि है। अभी आ, मेरे ख्याल से Punjab सरकार ने फिर से इसको जो है रिव्यू पिटीशन इसमें सुप्रीम कोर्ट में डाली है कि ये कैलकुलेशन ठीक नहीं है, लेकिन वो तो एक मामले को लंबित करने वाली बात है। मैं समझता हूँ बहुत बड़ा एक Himachal का हिस्सा है जो Himachal को देय है और Himachal को मिलना चाहिए। इसमें पूर्व सरकारों ने भी कुछ कोशिशें जो की होगी, लेकिन अब अब हम तो वर्तमान में हैं, हमें वर्तमान में इसके ऊपर ज़रूर सोचना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि इसमें महज जो तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख वाली बात होती है उस पर ना चल के इसको जो कंक्लूजन पे कंक्लूजन पे लाना पड़ेगा। और ज़रूर एक मतलब हम हमें अपने हक की लड़ाई लड़नी चाहिए और बिल्कुल जो है फोकस होकर इस लड़ाई को लड़ना चाहिए और Himachal को ये पैसा हमारा जो दे Punjab की तरफ से हमारे को दे है वो पैसा मिलना चाहिए।
लगभग एक दशक बीत चुका है, जिस तरीके से आपने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी जो फैसला Himachal के हक में आया था, बहुत बड़ी रॉयल्टी जो है वो उसका पैसा अभी भी फंसा पड़ा है। किस तरीके से आप देखते हैं कि ये लड़ाई काफ़ी चुनौतीपूर्ण है? आप आ, इन विभाग के साथ अटैच हैं और डायरेक्ट मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, इस मामले पर बातचीत हुई होगी, किस तरीके से इस प्रोसेस को फास्ट मूवमेंट पे जो है वो अब एग्जीक्यूट करने जा रही है सरकार?
मामला मुख्यमंत्री जी के ध्यान में है और ऐसे में मैं जब मैं देख रहा था, मैंने खुद इस पे स्टडी की, तो इसमें जो हमें बिजली बोर्ड को कुछ जो बिजली मिल रही है वो लगभग दस पैसे पर दस बारह पैसे पर यूनिट मिल रही है। तो बोर्ड मान लिया कि बोर्ड भी सरकार का ही है, लेकिन बोर्ड एक कंपनी है और उसमें फ़ायदा नुकसान देखा जाता है। जब सरकार जो है मुफ्त बिजली दे रही है तो बोर्ड कहता है कि हमें हमें जो कंपनसेट कीजिए, इतना मुफ्त बिजली अगर सरकार देगी तो इतना पैसा हमारे को देना पड़ेगा। यहाँ पे तो दस बारह पैसे में बोर्ड को बिजली मिल रही है, क्योंकि अब उसकी जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट, जो भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड के जो प्रोजेक्ट्स है उसकी बुक वैल्यू तो ज़ीरो हो गई है, लेकिन वहाँ पे जो रनिंग एक्सपेंसेस है उसी पे जो हमारे को जो बिजली मिल रही है वो बहुत सस्ते में बोर्ड को मिल रही है। ऐसे में मैं समझता हूँ बोर्ड की भी जिम्मेवारी है कि कुछ इस जो आर्थिक जो उनको फ़ायदा मिल रहा है उसको आगे कैरी फॉरवर्ड उनको भी करना चाहिए, उस पर भी ध्यान देने वाली बात है। लेकिन मुख्य जो इस वक्त हमारे को मुख्यमंत्री जी के ये ध्यान में ये बात है और मैं समझता हूँ मुझे मैं भी इस पर उनसे हम भी इस पर चर्चा करेंगे। मेरा जो इनपुट जो मुझे मिलेगा, मैं मेरा मानना अपना व्यक्तिगत राय ये है कि इसके लिए इस कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए एक डेडिकेटेड टीम होनी चाहिए। अगर हम कहेंगे कि वर्तमान में जो अधिकारी हैं वही इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में देखेंगे, लेकिन क्योंकि उनके पास और भी अनेक कार्य हैं वो इतना ध्यान नहीं दे पाते हैं। फिर वही बात आती तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। लेकिन इस मामले के लिए एक डेडिकेटेड टीम होनी चाहिए जो कि सिर्फ हमारे जो ये केंद्र से BBMB की बात नहीं, अब शानन प्रोजेक्ट भी हमारे को आना है, उसके ऊपर भी हमारे को अभी से, क्योंकि दो दो हज़ार चौबीस में वो प्रोजेक्ट हमें आएगा, तेईस से तैयारी करेंगे, वो 99 ईयर उसके ख़त्म होने वाले हैं, वो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, वो भी हमें Himachal को वापस आना है, उसमें ऐसी स्थिति पैदा ना हो उसके लिए भी हमें एक टीम रखनी पड़ेगी। तो मेरे हिसाब से एक डेडिकेटेड टीम, मेरा तो यही सुझाव रहेगा कि एक डेडिकेटेड टीम इस कानूनी लड़ाई को लड़ने के लिए होनी चाहिए और केंद्र को ज़रूर Himachal का हक दिलाने के लिए हस्तक्षेप करना चाहिए। केंद्र में जो हमारे प्रतिनिधि हैं उन्हें भी राष्ट्रीय स्तर पर इस बात को रखना चाहिए ताकि Himachal को जो ड्यू है, जो कोर्ट से अवार्ड है, वो हमें मिलना चाहिए।
ठाकुर साहब, जिस तरीके से इस मामले को लेकर पिछले कई सरकारों ने जो है वो Punjab सरकार के साथ वार्तालाप करने की कोशिश की है, इस वक्त आम आदमी पार्टी की सरकार वहाँ पर जो है वो सत्ता में है। जैसे ही ये मामला उछला मीडिया में, उसके बाद उनका फर्स्ट रिएक्शन सामने आया और उन्होंने कहा कि इतना आसान नहीं होने वाला और और जाहिर तौर पर अपनी मंशा जो है वो क्लियर कर दी है। इससे क्या लगता है कि Himachal के लिए ये रास्ता आसान नहीं होने वाला, क्योंकि बहुत बड़ा अमाउंट है, चार हज़ार करोड़ से ज़्यादा की लाइबिलिटी वापस यहाँ पर आएगी और उस अमाउंट से बहुत बड़ा डेवलपमेंट हो सकता है क्या?
बिल्कुल हो सकता है। बात ये नहीं है कि ये तो पुराना ड्यू है, लेकिन आगे भी जो हमें मिलना है, आप देखिए कि BBMB में जो बैक वाटर्स है उसमें बहुत बड़ी एक्टिविटीज़ हो सकती है। हमने देखा Punjab की तरफ तो बहुत सारी वहाँ पे रिजॉर्ट्स है, होटल्स है, स्पोर्ट्स होते हैं, लेकिन हमारी वाली जो साइड है या जैसे हमें हमारा पंडोह में ही अगर बैक वाटर्स है जो हैं BBMB के पास, उसे हमने अभी पर्यटन के लिए इस्तेमाल नहीं किया है। वैसे ही यहाँ पे भी बड़े छोटे छोटे, ये तो छोटी बातें हैं जो हमें जिसका अभी फ़ायदा मिलेगा पर्यटन को बढ़ावा देने में, लेकिन उसके साथ में जो ड्यू है तो एक कानून का एक फैसला है, उच्चतम न्यायालय का जो फैसला है वो एक संघीय ढांचा देश का है, जिसमें कि केंद्र से जो है जो अंतर्राज्यीय जो विवाद है उसमें केंद्र भी हमेशा हस्तक्षेप करते हैं। जो हमारा ड्यू है वो बिल्कुल मिलना चाहिए और किसी के कहने नहीं कहने से कुछ नहीं होगा। न्यायालय इस पे फैसला दे चुकी है और आगे भी इस पे जो हम उम्मीद रखते हैं कि इस पे हमारे हक में फैसला आएगा।
कैमरा पर्सन अशोक सोनी के साथ संदीप सिंह, Zee Media, शिमला।